कि हेलो फ्रेंज आज में लेकर आए हूँ आपके लिए कच्छे आलू का बहुत ही टेश्टी और सांदार रेस्पी आप एक बार खाएंगे तो बार-बार खाने का मन करेगा और यह रेस्पी सबको बहुत ही पसंद आएगी मैं मारा मैं श्वरी गयत्री केचन में आप सभी क स्वागत है तो मैंने दो यह कच्छे आलू लिया है इसके छिलके में निकाल ली हूँ और एक बावल में इसे इस तरीके से कद्दू कस कर लेना है इस तरीके से तो यह देखिए मैंने आलू को इस तरीके से लंबे-लंबे कद्दू कस कर लिया है इस तरीके से देखिए तो मैंने अलू को कदूकस कर लिया और इसको अच्छे से इसका पानी निकाल दिया है तो देखिए इसका पानी मैंने अच्छे से निकाल दिया है तो आप इसमें मैं एक चमच दरदरा कोटी हुई काली मिर्च नमक स्वाद अनुसार और एक चमच मैंने चीली फ्लैक्स लिया है और इसमें मैं आधा कब कॉन फ्लोर आटा डाल रही हूं जिससे आपका ये स्वाधिष्ठ नास्टा बहुत ही टेश्टी और बहुत ही बढ़िया बनेगा तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं आप पानी बिल्कुल मत डालेगा क्योंकि ये आलू है तो पानी थोड़ा बह है लिए और बिल्क देल आ hm डिया है तेल से गर्म हो गया है तेल को मैंने मीव्यं पर ही रखा है आप एककर करके इस उर्ष्ट्क्राणि नास्टे को स्भी कर लेते हैं धी तो इस त तरीके से मैंने ठोड़ा सा इस चमसे इस तरीके से कर लेते हैं जिससे ताकि एकमेसित आ और यह आसानी से हो जाए तो यह देखिए बहुत ही टेश्टी होता है आप एक बार जरूर यह घर पे ट्राई करिएगा और बताईएगा कि यह आपका कच्छे आलू का नास्ता कैसा बना है बहुत ही कम घर में पड़ी समानों से जटपट बन जाएगा अगर आपके पास कॉ दाल लेती हूं इस तरीके से इस तरीके से मैंने निकाल लिया है अब दूसरी बार भी मैं एकक करके इस तरीके से कच्छे आलू का नास्ता फ्राई कर लेती हूं और इसे आप नायल की चटनी सॉस किसी के साथ भी सर्वक कर सकते हैं अगर गेश्ट भी आ रहे हैं तो आप में फटाफट बना के दे सकते हैं तो यह देखिए कच्छे आलू का नास्ता बनके तैयार हो गया देखने में तो बहुत ही सुन्दर लग रहा है खाने में तो पूछिए मत तो मैंने इसके साथ नारियल की चटनी और सॉस रखी हूं तो मैं आपको दिखाती हूं तो यह झाशिंग